हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम स्ट्रेट पैंट की कटिंग करके बताएंगे आपको। इससे पहले भी हमारी स्ट्रेट पैंट की video आ चुकी है, लेकिन क्योंकि उसमें बोला गया कि निशान हमको नहीं दिखता है, तो आज हम आपको बताएंगे। तो हमारा माप है चालीस इंची, हमारा हिप वेस्ट है, हिप हमारा फोर्टी टू है, थाई हमारा तेईस है और हमारा जो एंकल के पास यानी नीचे है वो हमारा तेरह रहेगा। तो हमने एक ऊपर की तरफ आपको एक निशान लगा लेना है ऐसे। उसके बाद हम पहला निशान जो लगाएंगे वो थाई का देखेंगे कितना है। तो हमारा थाई तेईस है, तो उसका आधा हम देख लेंगे कितना है। तो हमारा साढ़े ग्यारह आएगा, साढ़े ग्यारह हमारा आएगा इसमें। और साढ़े ग्यारह में से हमको दो इंची निकाल देना है। हमारा बेल्ट रहेगा ऊपर दो इंची का, तो दो इंची आपको इसमें से निकाल देना है। तो हम साढ़े नौ इंची पे एक निशान लगाएंगे। उसके बाद हम एक निशान बीस इंची पे लगाएंगे, क्योंकि हमारा घुटना यानी नी होता है। उसके बाद हमारा लेंथ रहेगा थर्टी सिक्स, तो हम थर्टी सिक्स पे एक निशान लगा लेंगे। और सेम निशान आपको यहाँ भी लगा लेना है। और इन सभी निशान को आप सीधा कर लें और एक भी चीज़ को आप छोड़े नहीं, ध्यान से देखें। तो हम पहले सेंटर में निशान लगाएंगे, ये आपको ध्यान से देखना है। इधर से आपको एक डेढ़ इंची कपड़ा छोड़ के ऐसे एक निशान लगा लेना है। उसके बाद हम थाई का निशान लगाएंगे। तो हमारा थाई साढ़े ग्यारह है यानी तेईस इंची है, तो साढ़े ग्यारह लगाएंगे। और इसके बीच में का हम निशान लगाएंगे, साढ़े ग्यारह के बीच में जो आता है हमारा एक निशान हम यहाँ से लगा लेंगे। तो ये हमारा सेंटर हो गया। अब हम ये सेंटर को ये काउंटर से नाप लेंगे कितना है, तो ये इतना आ रहा है सवा सात के करीब, साढ़े सात, तो उतना निशान एक यहाँ भी लगा लेंगे। और सेम निशान हम सेंटर के लिए ये देख लीजिए इतना है, तो यही सेम नीचे तक आने के बाद यहाँ भी लगा लेना सेंटर में। इन सभी लाइनों को ये सीधा कर लें आप, एकदम सीधा कर लीजिए। ये अब हमारा ये सीधा हो गया है।
अब हम अपना नी का निशान लगाएंगे तो वो हमारा सोलह है, तो हम चार चार इंची दोनों तरफ से दे देंगे इसको, चार और चार आठ। अब नीचे का निशान लगाएंगे तो ये हमारा तेरह इंची रहेगा, तो ये हम छः इंची लगा लेंगे इसमें, तीन तीन इंची और एक इंच हमारा बैक बड़ा करता है तो तेरह हो जाएगा। उसके बाद हम कमर का निशान लगा लेंगे ऊपर की तरफ, तो हमारा कमर जो है चालीस है, ये हमारा बड़ा है कमर, तो हम इसमें साढ़े चार इंची उधर की तरफ देंगे और साढ़े चार इधर, यानी नौ इंची इधर हो गया, प्लस हमारा डेढ़ इंची डाट निकलेगा, तो हम इधर ही की तरफ डाट निकालेंगे, आप इधर ही से डाट निकालें। ये हमारा डाट डेढ़ इंच निकल जाएगा, पौना पौना इंच। उसके बाद हम इसको साइड से हम इसको शेप पट्टी रख के ऐसा शेप देंगे। आप इसको बड़े ध्यान से देखना है आपको, ऐसा शेप पट्टी रख के आप ऐसा शेप दें, इसको थोड़ा पीछे ही रखें निशान से, और यहाँ से हमको मिलाना रहता है तो वो हमारा कहाँ जाएगा, ये आपको ऐसा मिला के रखना है इसमें। तो ये आप इसको ऐसे दे दें और इसको आप ऐसे दे दें। उसके बाद ये हमारा क्योंकि स्केल बहुत बड़ा है, ये हमारे पैंट के लिए परफेक्ट बैठता है, तो आप एक स्केल से इधर से एक सीधा लाइन आप ऐसे हमारा जो नी घुटना है उसके हिसाब से रखें और ये पूरा लगा लें। तो ये देखिए हमारा इधर का निशान लग गया स्ट्रेट। अब हम यहाँ से डेढ़ इंची पीछे ले लेंगे और हम अपना आसन का ना लाइन लगा लेंगे इसमें। तो ये हमारा हो गया क्रॉच लाइन का। उसके बाद हम इसमें थोड़ा शेप दे देंगे, जैसे हमने देते हैं, तो आप इसमें हल्का ही शेप दें, ज़्यादा डीप ना दें। इसके बाद अपना हिप नाप लेना है आपको। तो ये हमारा साढ़े दस आ रहा है, हमारा बयालीस इंची का हिप है। अब हम इसको मार्क बिल्कुल लगा के काट देंगे। ये बहुत सिंपल है और बहुत अच्छा फिटिंग आती है इसकी। ये हमारा स्ट्रेट रहता है और हमारा जो बीच का लाइन है उससे आपको दोनों तरफ बराबर चलना रहता है। तो आप देख सकते हैं कितना आसानी से हमने लाइन निशान लगा लिया है। अब डाट का निशान लगा ले तो चार इंची हम इसको डाट रखेंगे और वो हमारा जो निशान है उसी पे हमारा डाट लगेगा और इसको हम काटेंगे। और एक चीज़ आपको ध्यान देना है, इस तरफ से जो है आपको, क्योंकि ये हमारा बैठने के बाद फोल्ड हो जाता है, तो यहाँ से आपको पौना इंची निकालना है। यहाँ से पौना इंची आपको निकालना है और साइड से ऐसे पट्टी रख के इसको गहराई देना है सामने के ज्वाइंट की तरफ। आप देख सकते हैं इसको। उसके बाद आप उसको निकाल दें। ये हमारा ऐसे, और हमारा बैक जो है बढ़ता कटेगा।
इससे पहले भी हमने video पैंट का डाला था, तो व्यूअर्स ने हमको, जो हमारे देखने वाले हैं, उन्होंने मुझे कमेंट किया कि उसमें निशान सही से नहीं मालूम चल रहा है, तो इसके लिए हमने ये दूसरा पैंट का video डाला है। इसमें आपको क्लियर निशान दिखेगा, जो हमने मार्क लगाया है इसमें आपको क्लियर दिख रहा होगा इसमें। तो आप देख, अच्छे से देख के आप पैंट की कटिंग करें। बहुत ही सिंपल है ये पैंट काटना, बस एक बार आपको समझ में आना चाहिए। आप एक से दो बार, तीन बार अगर आप video देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो ये देखिए हमारा फ्रंट कट गया है। अब इसको बैठा के हम बैठ बैक का पल्ला काट लेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम बैक का पल्ला बिछा लेते हैं। तो ये हमारा बैक का कपड़ा हमने बिछा लिया है। अब इस पर बिठा के हम बैक काट लेंगे। तो ऊपर की तरफ से आपको ढाई तीन इंची कपड़े छोड़ कर रखना है इधर से, और सीधा आपको इसको आप नाप के सीधा बैठा है, क्योंकि और ना हो जाए ये। तो ये सब आप ऐसा नाप ले कि हमारे कोर की तरफ से ये दोनों तरफ बराबर बैठा है कि नहीं। तो ये हमारा बराबर बैठा हुआ है। अब ऊपर की तरफ हम ढाई इंची का एक निशान लगाएंगे, क्योंकि ये थोड़ी मोटी लेडी है तो ढाई इंची का, और इधर की तरफ यहाँ से डेढ़ इंची, और यहाँ पे एक इंची रखना है और एक इंची यहाँ भी रखना है। यहाँ एक इंची से दो सूत कम ही रखेंगे चलेगा। फिर आप ऐसे बिठा लें इसको और ऊपर से ऐसा मार दें। तो ये हमारा बैक हो गया। अब हम यहाँ से ये वाला निशान से रख के ऊपर की तरफ हम एक निशान लगाएंगे पहले। तो आप ऐसे स्केल पट्टी रखें और एक सीधा निशान लगा लें। अब हम अपना कमर देखेंगे कितना हमारा कमर आ रहा है। तो ये हमारा साढ़े दस है और डेढ़ इंची डाट में चला गया, तो हमारा बचा नौ इंची। तो ये नौ इंची आप इधर रखें। उसके बाद हमारा कमर देखेंगे कहाँ तक होता है। जहाँ तक आपका कमर है वहाँ तक आप रखें। तो हमारा चालीस है तो हम बीस पे लगाएंगे। उसके बाद दो इंची यानी दो दो चार इंची की हम बैक में लूजिंग दे देंगे। ये क्योंकि इलास्टिक वाली पैंट है इसके लिए इसमें लूजिंग दिया जाता है, नहीं तो अगर आप आपकी फिटिंग पैंट रहेगी तो उसमें आपको ये फिटिंग डाट में निकल जाएगा आपको। और क्योंकि हमारा इलास्टिक रहता है तो उसमें हमको डाट मारने की ज़रूरत नहीं रहती है। तो ये आप देख सकते हैं ये सवा बारह है, तो ये टोटल हमारा पैंतालीस इंची रेडी आएगा ये। तो हमारा बयालीस इंची जो है हिप है, तो तीन इंची का हमारा इसमें लूजिंग हो गया हिप के पास।
इसमें अगर आपको कम बेसी करना रहता है बैक में तो आप कर सकते हैं। अगर आपके साइड में ज़िप है तो उसमें आप फिटिंग पैंट काट सकते हैं, लेकिन क्योंकि हमारा इलास्टिक रहेगा तो ये मोटी लेडी है तो उनको थोड़ा लूज़ चाहिए, इसीलिए हमने काटा है। आपको सेम काट, एकदम सेम काटना है। अगर सिर्फ हिप में अगर प्रॉब्लम आती है कि लूज़ नहीं चाहिए तो आप यहाँ से फिटिंग कर सकते हैं, बराबर दोनों काट कर सकते हैं। और उसके लिए आप डार्ट बैक में दे दीजिए। तो हम इसको काट देते हैं। तो ये हमारा पैंट रेडी हो गया, आप देख सकते हैं। इधर की तरफ से आपको बराबर ही काटते हुए जाना है। और नीचे से हमारा क्योंकि अलग से पट्टी हमारा कैनवस चिपक के लगेगा, इसके लिए हमने इसको आधा इंच की दबाव रख के काटा है। नहीं तो आप चाहें तो उसमें दो इंची का अलग से मार्जिन रख के उसी को फोल्ड करके तुरपाई कर सकते हैं। और इधर से एक इंची का दबाव लेके हम चलेंगे, क्योंकि इन केस अगर कभी हमारा लूज टाइट हुआ फ्यूचर में तो हम लूज टाइट कर सकते हैं। आपको इधर से दबाव रखना ही है। तो ये देखिए हमारा पैंट कट गया। ये बहुत ही सिंपल है, आप आराम से काट सकते हैं इसको, कुछ भी घबराहट नहीं है। और अगर इसमें आपको कुछ नहीं समझ में आया हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिए, फिर मैं आपको वहाँ से बताऊँगा जो भी अगर आपका दिक्कत आती है तो। लेकिन मेरे ख्याल से आपको दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि मैं बहुत ही ईज़िली आपको बता दिया हूँ। और ये पैंट आपका बिल्कुल स्ट्रेट हो गया। तो शुक्रिया दोस्तों हमारा video देखने के लिए, और और भी तरह का video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए।